लिस्ट के बाद कौन सी चीज़ आती है लोगों को साइन अप करने के प्रोसेस में, या लोग प्रोडक्ट खरीदते हैं? क्या आता है? इनवाइट, कांटेक्ट और इनवाइट। मुझे नहीं लगता कोई भी इंसान जिसका नाम इस लिस्ट में है वह एक सुबह आएगा और बोलेगा, मैंने सुना है तुमने मेरा नाम लिस्ट में लिखा है, तो प्लीज़ आकर मुझे साइन अप करो। तो ये तो नहीं होने वाला है ना। तो आपको उनके साथ कांटेक्ट करने की, इनवाइट करने की ज़रूरत है। आप में से कितने लोग जो यहाँ बैठे हैं इस प्रोसेस में बहुत अच्छे हैं? आप में से कितने लोग यहाँ बैठे हैं उनको इस प्रोसेस में चैलेंज फेस करना पड़ता है? आप में से कितने लोगों को प्रॉब्लम होती है, हेजिटेशन होती है, चैलेंज होता है लोगों से कांटेक्ट करने में, इनवाइट करने में, लोगों को प्रोस्पेक्ट करने में? प्लीज़ अपना हाथ उठाएं। ऑल राइट, तो ठीक है, हम अगले एक घंटे इसके बारे में डिस्कस करते हैं। अच्छा, अगर आप इस प्रोसेस के मास्टर बन जाते हो, अगर आप प्रोस्पेक्टिंग के मास्टर बन जाते हो, लोगों से कांटेक्ट करने में, उन्हें इनवाइट करने में, तो कैसे यह आपके बिजनेस में फ़ायदेमंद होगा? कैसे होगा बताइए। तो अब हमें इस प्रोसेस में, इनविटेशन के इस प्रोसेस में मास्टर बनना होगा। तो इसमें अलग-अलग स्टेज होती हैं। सबसे पहली चीज़ तो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, उसे कहते हैं प्रोस्पेक्टिंग माइंडसेट। ओके, मुझे आशा है कि आप इस माइंडसेट वर्ड का अर्थ समझते हैं। माइंडसेट मतलब आपके दिमाग का एक फ्रेम। ये आपके दिमाग का एक पर्टिकुलर फ्रेम होता है जिससे आप अपने दिमाग को चलाते हो। अब आपको किसी भी चीज़ में सफलता हासिल करने के लिए आपको एक पर्टिकुलर फ्रेम ऑफ माइंड से काम करना पड़ता है और वह पर्टिकुलर फ्रेम ऑफ माइंड आपको एक पर्टिकुलर फिजिकल स्टेज में भी डालता है। तो ये है एक कॉम्बिनेशन होता है मेंटल और फिजिकल स्टेज का, जो उस एक्टिविटी में सफल होने के लिए चाहिए होता है। क्या आपने ओलंपिक में 100 मीटर की रेस देखी है? अच्छा, तो लोग स्टार्ट लाइन पर कैसे खड़े होते हैं? बिल्कुल इजी वे में या कोई पर्टिकुलर तरीका होता है?
तो वह इस तरह क्यों खड़े होते हैं? वह इजी वे में भी खड़े हो सकते हैं और जब स्टार्ट रेस स्टार्ट हो तो भाग सकते हैं, पर वह ऐसे नहीं करते। उनका एक पर्टिकुलर तरीका होता है जो कि सबसे सुटेबल होता है उनके उस टारगेट को, उस ड्रीम को अचीव करने के लिए या फर्स्ट आने के लिए। अब आप इस प्रोस्पेक्टिंग के प्रोसेस में हैं तो आपका मेंटल और फिज़िकल स्टेट कैसा होता है जब आप किसी प्रोस्पेक्ट से बात करते हो? फ़ोन पर आप कैसे बात करते हैं? आप में ज़्यादातर लोग कैसे प्रोस्पेक्ट करते हो, फ़ोन पर या फेस टू फेस मिलकर? अच्छा, तो आप ऐसे तो नहीं करते कि कि छत पे खड़े हो जाओ और लोगों को आवाज़ लगाओ कि आ जाओ आ जाओ, बात सुनो। ये तरीका तो काम नहीं आता ना। मैं बहुत से मैंने बहुत से लोगों को देखा है जब वो प्रोस्पेक्टिंग करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा हेजिटेट करते हैं, अपने सर को खुजाते हैं और फिर कहते हैं आपको पता है आ, मेरा आ, किस कारण से आपको मैंने फ़ोन किया, और साथ में फिर सिर को भी खुजाते हैं। क्या आप बिज़ी तो नहीं हैं, क्या बात कर सकते हैं? अच्छा नहीं तो बाद में बात कर सकते हैं। आपने मूवी देखी टीवी में? ओके हाँ। घर परिवार में सब अच्छा है ना? अच्छा अच्छा, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, आपको आपको बिज़नेस पसंद है? अच्छा अब बताओ ऐसा किस किस के साथ होता है? आपको पता है कि शुरुआती दिनों में जब मैं किसी को इनवाइट करता था तो मेरे लिए एक डरावना सपने जैसा होता था। जब मैंने ये बिज़नेस स्टार्ट किया था तो अगर मैं कहूँ कि मैं इंट्रोवर्ट था, कम बोलता था, तो ये भी एक अंडरस्टेटमेंट है। मैं लोगों से ज़्यादा बात करता ही नहीं था। मेरे बस थोड़े से दोस्त थे जिनके साथ मैं घूमता था। पर धीरे धीरे मैं बदल गया, जैसा आज आप मुझे देख रहे हैं। तो जब मैंने ये रियलाइज़ किया कि ये मेरी कमज़ोरी है कि मैं लोगों से बात नहीं कर पाता, मुझे डर लगता था लोगों से बात करने में, तो अपने अपलाइन की मदद से मैंने इस कमज़ोरी पर काम करना शुरू किया। तो पहली चीज़ जिसने मुझे बहुत मदद की उस डर को ख़त्म करने में, वह थी प्रोस्पेक्टिंग के बारे में पूरी जानकारी, उसकी पूरी समझ। तो आप प्रोस्पेक्टिंग के बारे में क्या समझते हैं? क्या है प्रोस्पेक्टिंग? जो मुझे समझ में आया वह ये है कि प्रोस्पेक्टिंग एक छटनी करने की प्रक्रिया है, जिसका मतलब है कि आप कुछ ढूंढ रहे हो। जब आप किसी चीज़ की छटनी करते हो तो क्या करते हो?
जो चीज़ आप ढूंढ रहे होते हो, वह नहीं मिलती तो बाकी जो मिलता है, उसे आप साइड पे करते जाते हो। प्रोस्पेक्टिंग भी छटनी करने की प्रक्रिया ही है। पहले मुझे लगता था कि प्रोस्पेक्टिंग का मतलब है कि जो भी मेरे सामने आएगा, मुझे उसे साइन अप करना ही है। इसलिए प्रोस्पेक्टिंग मेरे लिए एक डरावना सपना था और मुझे बहुत प्रेशर फील होता था। मुझे बंदे को लेकर आना है, उसे साइन अप करना ही है। पर इस अवेयरनेस से, इस नॉलेज से मुझे जब ये पता चला कि मुझे हर किसी को प्रेजेंटेशन के लिए नहीं लाना है, ऑल राइट, तो नॉलेज के द्वारा मैं फ्री हुआ उस प्रेशर से और मुझे बहुत मदद मिली। और फिर मैंने लोगों से, मैं लोगों से बात करता गया और उन्हें छटनी करता गया। ओके, तो पहली इंपॉर्टेंट स्किल आपको सीखनी होती है जिसे कहते हैं इनविटेशन। तो प्रोस्पेक्टिंग एक छटनी करने की प्रक्रिया है। इसको आपको अच्छे से समझना है। कुछ लोग इसे दिमाग से समझ लेते हैं, पर फिर भी उनके अंदर ये चीज़ बैठती नहीं। इसलिए जब भी उन्हें किसी पर्सन से रिजेक्शन मिलता है तो वह उसे पर्सनली ले लेते हैं। और अगर ये छटनी करने की प्रक्रिया है तो आपको रिजेक्शन मिलने पर बुरा नहीं लगेगा। बस आपको ये लगेगा कि जो मैं चीज़ ढूंढ रहा हूँ, जिस चीज़ की मुझे रिक्वायरमेंट है, ये उसमें फिट नहीं बैठता। ओके, एक चीज़ मैंने रियलाइज़ की, लोग दूसरों के लिए जो चीज़ करने के लिए तैयार हो जाते हैं वह अपने लिए करना नहीं चाहते। तो आप जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं जिन्हें डर है प्रोस्पेक्टिंग करने में किसी भी कारण से, जिस वजह से आप डेली लोगों को कॉल नहीं करते प्लान शो करने के लिए, तो अगर आपको एक जॉब मिले जहाँ आपको महीने के पाँच हज़ार डॉलर मिले और काम ये होगा कि आपको हर रोज़ पचास लोगों को कॉल करना है फ़ोन डायरेक्टरी उठाकर, तो यह आपका जॉब है। तो कितने लोग ये जॉब करना चाहेंगे? चलिए डिटेल्स में जाए बिना मैं आपको बताता हूँ कि जॉब मेंटेलिटी होने के कारण उस कॉलिंग के प्रोसेस से ईगो बाहर निकल आता है। पर जब आप अपने लिए यह करते हो और आपको रिजेक्शन मिलता है तो आप उसे पर्सनली ले लेते हैं। ऑल राइट, पर सडनली अगर आप एक जॉब में हैं तो आपको अगर वह रिजेक्शंस मिलते भी हैं तो आपको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वह जॉब है आपके लिए। पर देखा जाए कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप लोगों को। आप लोगों को फ़ोन करते हैं, सेम फ़ोन, सामने वाला शायद शब्द भी सेम ही यूज़ करेगा जो कि नो होगा, फिर भी आपको अगले दिन पचास लोगों को कॉल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, और फिर नेक्स्ट डे पचास लोगों को कॉल करना, और इस तरह से चलता रहता है। ऑल राइट, मुझे आशा है आपको समझ आ रहा है। तो सही माइंडसेट का होना फाउंडेशन है इस इंपॉर्टेंट स्किल के, जिसे प्रोस्पेक्टिंग कहते हैं। ओके, अब आपके अपने रीजंस होंगे कि आप इतने लोगों को इनवाइट नहीं करते जितना करना चाहिए। मैंने एक चीज़ अपने बिजनेस में बहुत जल्दी सीख ली पथमन, दातो और जापा की टीचिंग से, कि जिस तरीके से आप प्रॉब्लम को डिफाइन करते हो वही चाबी है उसके सॉल्यूशन ढूंढने की। जिस तरीके से आप प्रॉब्लम डिफाइन करते हो उसी से ही पता चलता है कि आपको उसका सॉल्यूशन मिलेगा या आप हमेशा वहीं अटके रहेंगे। ओके, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए आपने स्पेक्स पहना हुआ है जिसका ब्लू लेंस है, तो क्या होगा कि जितनी चीज़ें आप देखेंगे वह ज़्यादातर आपको ब्लू ही लगेंगी, और आपने उसे स्पेक्स को बहुत लंबे समय से पहन रखा है कि आप तो भूल गए हो कि आपने स्पेक्स पहना हुआ है, और आपके आसपास जो लोग हैं वह भी भूल गए हैं कि आपने स्पेक्स पहने हैं, क्योंकि वह आपकी बॉडी का पार्ट बन गया है। तो जब हम चीज़ों को इस ग्लासेस से देखते हैं कि मुझे नहीं पता कैसे करना है, मुझसे नहीं होगा, मेरे पास टाइम नहीं है, कोई भी इंटरेस्टेड नहीं है, मेरे सारे डाउनलाइंस लेज़ी हैं, मेरा अपलाइन मुझे सपोर्ट करने में इंटरेस्टेड नहीं है, तो क्या मिलेगा आपको जब आप इस तरह के स्पेक्स से देख रहे हैं? आपके जो एक्सक्यूजेस होते हैं उससे पता चलता है कि आपने किस तरह के लेंस आपने पहन रखे हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आपके लेंस आपकी बात। यहाँ आर्गुमेंट की कोई बात ही नहीं, क्योंकि मैं नहीं कह रहा कि आपके पास टाइम नहीं है या आ, ये आपके एक्सक्यूज़ेस हैं, और आपके एक्सक्यूज़ मतलब आपका लेंस का कलर। अब आप उन लोगों की लीग में आ जाते हैं जो मास्टर प्रोस्पेक्टर्स हैं, जो बहुत बढ़िया तरीके से प्रोस्पेक्टिंग करते हैं और उनके डाउनलाइन भी वैसे ही करते हैं और वह अपना बिजनेस बहुत फास्ट बिल्ड करते हैं। तो आपको क्या करने की ज़रूरत है? आपको उन ग्लासेस को फेंक देने की ज़रूरत है जो आपने बहुत लंबे समय से पहन रखे हैं। तो क्या आप उसके लिए तैयार हैं? मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्या हर बंदा इस बिज़नेस के लिए सुटेबल है? मैं ये नहीं पूछ रहा कि हर बंदा इस बिज़नेस को कर सकता है या नहीं। मेरा सवाल ये है कि हर बंदा इस बिज़नेस के लिए सुटेबल है? तो मेरे आंसर क्या है? मैं अपना ओपिनियन बताता हूँ। मेरा ओपिनियन है नो। हर कोई इसे कर सकता है, पर हर कोई इसमें सुटेबल नहीं है। ऑल राइट, मैं आपसे ये सवाल दूसरे तरीके से पूछता हूँ, क्या आप चार पांच कैरेक्टरिस्टिक लिख सकते हो आइडियल प्रोस्पेक्ट के? अगर मैं आपसे कहूँ कि चार पांच क्वालिटीज़ लिखो आइडियल प्रोस्पेक्ट की, तो क्या आपके पास कुछ लिखने के लिए है? बिल्कुल है। पहला, बर्निंग डिज़ायर, मतलब इच्छा होनी चाहिए। दूसरा, सेंस ऑफ अर्जेंसी होनी चाहिए। तीसरा, जिसे जो सीखने को तैयार हो। अगला है जो टाइम दे सके, ओपन माइंड हो। तो इस तरह की चीज़ें आप लिख सकते हैं। तो क्या जितने लोगों को आप जानते हैं उन सब में ये क्वालिटीज़ होंगी? नहीं होंगी ना। इसलिए मैंने कहा कि हर कोई सुटेबल नहीं है। ऑल राइट, अब फ्रस्ट्रेशन तब होती है जब आप गलत लोगों को बिजनेस में ले आते हो। ओके, अब आप कहेंगे कि रॉन्ग पर्सन क्या होता है, हर कोई इसे कर सकता है। पर अगर आप इस बिजनेस में सफल होना चाहते हो और पैसा कमाना चाहते हो अपने लाइफ टाइम के अंदर, तो आपको बहुत ध्यान से लोगों को चूज़ करना है। आप अपना पहला चेक 25 साल बाद तो नहीं कमाना चाहते हो ना? ये आपका ड्रीम तो नहीं है ना? अब आप कहेंगे कि मुझे ये पर्सन ही बड़ा मुश्किल से मिला है, अब आप मुझे कह रहे हैं कि मुझे सिलेक्टिव होना पड़ेगा। इस तरह के थॉट्स आपके दिमाग में आ रहे होंगे। तो ज़रा रुकिए, क्वालिफिकेशन क्या होता है कि जो आपको चाहिए उसकी रिक्वायरमेंट क्या है? क्या आप किसी ऐसे बंदे को जॉब में रखोगे जो सुबह नौ बजे आपको मिल गया? नहीं। क्यों? क्यों नहीं? वह तो पहला पर्सन है जो आपको मिला। तो क्यों आप बिजनेस में ऐसे किसी पर्सन को फोकस करते हो साइन अप के लिए जिस पे सबसे पहले आपकी नज़र पड़ी?
ऐसा क्यों होता है? तो रिक्वायरमेंट ज़रूरी हैं। आप इस जॉब एग्जाम्पल से रिलेट कर सकते हो। आपको अपने बिजनेस की रिक्वायरमेंट पता है ना? एक पर्सन में डेफिनेटली कुछ क्वालिटीज़ होनी ही चाहिए इस बिज़नेस में सक्सेसफुल होने के लिए। क्या आप इस बात पर एग्री करते हैं कि हाँ, कुछ रिक्वायरमेंट्स यहाँ पर हैं इस बिज़नेस में सक्सेसफुल होने के लिए? क्या कोई इंसान जो बिल्कुल टाइम नहीं देता वह इस बिज़नेस में सक्सेसफुल हो सकता है? ऑल राइट, क्या कोई पर्सन जो सीखने के लिए तैयार नहीं है, जिसका ईगो बहुत ज़्यादा है, तो क्या वह बंदा सक्सेसफुल हो सकता है इस बिज़नेस में? तो जब हमें पता है कि कौन सी क्वालिटी चाहिए, कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए जो बंदे को सक्सेसफुल बनाएंगे इस बिज़नेस में, तो हम उस तरीके से लोगों की छटनी क्यों नहीं करते? क्यों हमें हर किसी के पीछे भागने की ज़रूरत है, उनका शिकार करने की ज़रूरत है और ज़बरदस्ती उन्हें इस बिज़नेस में लाने की ज़रूरत है? देखिए, मेन कारण जिस वजह से बहुत से लोग इस बिज़नेस को छोड़ देते हैं वह इसलिए क्योंकि उन्होंने ऐसे लोगों को साइन अप किया जो क्वालिफाई नहीं कर पाए इस बिज़नेस में। क्या होता है जब आप ऐसे लोगों को साइन अप करते हो, ऐसे लोगों को जैसे जिसे चीफ पतमन कहते हैं, वह हाई मेंटेनेंस लोग होते हैं। ओके, आपको ऐसे लोगों को हर सेकेंड मोटिवेशन प्रोवाइड करना पड़ता है। वह लोग जाते हैं प्रॉस्पेक्ट के पास और प्रॉस्पेक्ट छींक देता है तो वह डिमोटिवेट हो जाते हैं। ऑल राइट, फिर आपको उन लोगों को पीठ पर मसाज करना पड़ता है और कहना पड़ता है कोई बात नहीं, डोंट वरी, हो जाएगा। और फिर उन्हें कुछ ट्रेनिंग डीवीडी दिखानी पड़ती है। अगली बार वह नेक्स्ट पर्सन को इनवाइट करते हैं और वह नहीं आता तो वे क्या बोलते हैं, मैंने तुम्हें कहा था ये काम नहीं करता है। तो क्या आप ऐसे लोगों से खुश होते हैं? देखिए, प्रोस्पेक्टिंग प्रोसेस मैं चाहता हूँ आप कंपेयर कीजिए उसे शिकार करना वर्सेस फिशिंग करने से। अब हंटिंग प्रोसेस में क्या करते हैं आप? किसी चीज़ के पीछे भागते हैं और उसे शूट करते हैं। और जब आप हंटिंग कर रहे होते हैं तो क्या वह जानवर आपके पास आता है या आपसे दूर भाग रहा होता है? तो क्या यह आपके प्रोस्पेक्टिंग प्रोसीजर से सिमिलर नहीं लग रहा है? पर जब आप फिशिंग करते हैं तब क्या होता है?
मछली आपके पास खुद आती है। ऑल राइट अब कुछ लोग कहेंगे, किसी भी तरीके से आप आप उस जानवर को खाने वाले हो, चाहे फिशिंग करके, चाहे हंटिंग करके। देखिए, जब आप फिशिंग करते हैं और आप देखते हैं कि यह फ़िश सूटेबल नहीं है तो आप इसे पानी में दोबारा डाल सकते हैं। कर सकते हैं ना? पर जब आप हंटिंग करते हैं और जानवर को शूट कर देते हैं और फिर जाकर देखते हैं, अरे ये तो रैबिट निकला, मुझे तो डेयर चाहिए था। तो फिर क्या क्या करते हैं? कुछ कर सकते हैं? नहीं ना। ऑल राइट देखिए, मैंने इस पर बहुत रिसर्च की है। मैंने networkmarketing की इंडस्ट्री में बहुत से लोगों से बात की है और मैंने रियलाइज़ किया कि दो मेन कारण जिस वजह से लोग या तो क्विट करते हैं या सफल नहीं हो पाते इस बिज़नेस में। तो पहला, वह गलत लोगों से बात करते हैं, जिन्हें आप ड्रीम स्टीलर्स कह सकते हैं। और ऐसे लोगों की जो आवाज़ होती है, वह ऐसी होती है जैसे उन्होंने पीएचडी की डिग्री ले रखी है, राइट? अब दूसरी कैटेगरी के लोग जो अभी हमने बात की, नॉन क्वालिफाइड लोग जिन्होंने क्वालिफाई नहीं किया, उनके अंदर वह क्वालिटीज़ नहीं होती जो उन्हें हेल्प करें इस बिज़नेस में सक्सेसफुल होने के लिए। ऑल राइट, अब आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप उस पर्सन को ट्रेन करो, बिल्ड करो, मैक्सिमम टाइम उनके साथ स्पेंड करो उस पर्सन को बिल्ड करने के लिए, जो कि करना चाहिए अगर वह पर्सन कमिटेड है। और कमिटमेंट भी एक क्वालिटी है जिसकी ज़रूरत होती है, रिक्वायरमेंट होती है एक प्रॉस्पेक्ट में। तो अगर पर्सन में कमिटमेंट है तो वह ऑटोमेटिकली क्वालिफाइड हो जाएगा, भले उसके पास ज़्यादा स्किल्स ना हो तो भी। पर अगर बंदे के पास स्किल्स भी नहीं है और वह कमिटेड भी नहीं है, तो मैंने कभी ऐसे इंसान को नहीं देखा जिसे ट्रेंड किया गया हो और फिर वह बहुत सक्सेसफुल हो गया। ऑल राइट, तो ये बहुत डिफ़िकल्ट होता है। अब आपने ऐसे कुछ एग्जाम्पल देखे होंगे, यहाँ ये देखने को मिला कि पर्सन कमिटेड भी नहीं था, वह खुद कहता है कि मैं कमिटेड नहीं था, मेरे अपलाइन ने मेरी हेल्प की और छः महीने के बाद मैंने अपना पहला चेक बनाया और फिर मैं सक्सेसफुल हो गया। पर सच्चाई यह है कि ऐसे एक इंसान के लिए बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने उसके बिज़नेस को संभाला और अपने अपलाइन को खींचते खींचते वे खुद डूब गए।
तो शुरुआत में आप ऐसा कुछ नहीं करना चाहोगे। अब मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, जब मैं ये सब चीज़ें आपसे शेयर कर रहा हूँ, यहाँ पर अलग अलग तरीके के लोग बैठे हैं, आपके अपने अपने तरीके होंगे बिज़नेस करने के। अब जो मैं यहाँ पर खड़े होकर शेयर कर रहा हूँ, वह मेरा तरीका है बिज़नेस करने का। जो भी मैं यहाँ शेयर कर रहा हूँ, उसे इम्प्लीमेंट करने से पहले आपको अपने अपलाइन को कंसल्ट करना चाहिए। मैं इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लूँगा कि आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जो मैंने शेयर किया और आपके चेक्स डाउन हो गए। तो आपके अपलाइंस सबसे इम्पॉर्टेंट होते हैं आपको गाइड करने के लिए। आपके अपलाइंस आपको ये बताने के लिए बेस्ट होते हैं कि कैसे ये प्रिंसिपल आपके सिस्टम में काम करेंगे। बेसिकली जो हम अभी बात कर रहे हैं वह अलग अलग प्रिंसिपल्स की ही है। अब आप सबके अपना अपना सिस्टम है और हर सिस्टम की अपनी अपनी स्ट्रेटजीज होती हैं। तो आपके अपलाइंस आपको बेस्ट गाइड करेंगे कि कैसे यह प्रिंसिपल्स को यूज़ करना है। तो क्या आपको ये समझ आ गया? ओके सो गाइज़ हमारा जो बिज़नेस है इसे कहते हैं networkmarketing, ना कि नेटवर्क सेलिंग। सेलिंग मार्केटिंग से अलग होता है। सेलिंग का मतलब होता है कि आप जाते हैं और किसी को ज़बरदस्ती बेचने की कोशिश करते हैं और फिर वहाँ से भाग जाते हैं, इसे कहते हैं सेलिंग। अब मार्केटिंग का मतलब है कि आप अपने मुंह से कुछ बोलते हैं और अब वह लोग जो कुछ ढूंढ रहे होते हैं वह आपको अप्रोच करते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से, राइट। अब सेशन की सिंप्लिसिटी के लिए हम बात करते हैं फ़ोन पर प्रोस्पेक्टिंग और फेस टू फेस प्रोस्पेक्टिंग के बारे में। आपके पास बड़ी नेम लिस्ट होती है लोगों की जिनसे आप स्टार्ट करते हैं। अब आपको कैसे पता होगा कि इन लोगों में वह क्वालिटीज़ है या नहीं? क्या उनके नाम को पढ़कर पता चलेगा या आपको अपने आप ही पता चल जाएगा उनकी क्वालिटीज़ के बारे में? तो कैसे पता चलेगा कि उन लोगों में क्वालिटीज़ है या नहीं? तो आपको उनसे बात करनी पड़ेगी, आपको उन्हीं से ये सब चीज़ें जाननी पड़ेंगी बात करके कि उनमें क्वालिटीज़ हैं या नहीं। तो उसके लिए आप उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं जिसके द्वारा आपको पता चलता है कि उनमें वह क्वालिटीज़ हैं या नहीं। आप क्वेश्चंस ही तो पूछते हैं ना। अब आप लोग अपने प्रोस्पेक्टिंग प्रोसेस को एग्जामिन करो। आपका प्रोस्पेक्टिंग कन्वर्सेशन जो आप यूजुअली करते हो लोगों से, और इसे एनालाइज करने की कोशिश करें। अब मैं इसकी बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, हमारे पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। हाँ, पर मैं आपको बताता हूँ कि शुरुआती दिनों में प्रोस्पेक्टिंग मेरे लिए ज़्यादातर स्टेटमेंट्स होती थी। शुरुआती दिनों में आ, मैंने स्टेटमेंट्स के सहारे का प्रोस्पेक्टिंग की, जैसे कि हेलो how are you, मेरे पास एक बिज़नेस है आपके साथ शेयर करने के लिए। अब प्रोस्पेक्ट क्या करेगा, वह आपसे सवाल पूछेगा कि क्या है, और मैं कहूँगा you know हाँ इंटरैक्टिव इंटरनेट डिस्ट्रीब्यूशन है, ब्ला ब्ला ब्ला। प्रोस्पेक्ट पूछेगा ये क्या होता है। मैं अगले एक्सप्लेनेशन की तरफ बढ़ूँगा और मैं बोलूँगा एक सर्कल ड्रॉ करो, और वह कहेगा ओ नो, अरे वही स्कैम, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तो क्या ये आपको कुछ जाना पहचाना लग रहा है? बेसिकली मैं चाहता हूँ कि आप दो चीज़ें समझें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो आपके रिज़ल्ट को 80% इन्फ्लुएंस करेंगी। और वह ये नहीं कि आप क्या कहते हैं, वह आपका पोस्चर, आपके हाव भाव। ऑल राइट, इसका आपके शब्दों से कुछ लेना देना नहीं होता है। पोस्चर हमारे बिजनेस में रिज़ल्ट को इफ़ेक्ट करते हैं। अब पोस्चर से आप क्या समझते हैं? आप ज़रा इमेजिन करें एक डेस्परेट आदमी का पोस्चर क्या होता है। आप इमेजिन कर सकते हैं एक डेस्परेट पर्सन का पोस्चर कैसा लगता है, वह कैसे बात करता है, वह बहुत ज़्यादा प्लीडिंग तरीके से बात करता है। अब एक लीडरशिप क्वालिटीज़ वाले पर्सन के पोस्चर वो कैसा होता है? ज़्यादा कंट्रोल वाला होता है। वह पर्सन एरोगेंट नहीं होता, रूड भी नहीं होता, पर उस पर्सन का पूरा कंट्रोल होता है। अब आप अपने प्रोस्पेक्ट के साथ कन्वर्सेशन में हैं। अब प्रोस्पेक्टिंग कन्वर्सेशन का एक ऑब्जेक्टिव होता है, एक मकसद होता है। जब मैं प्रोस्पेक्टिंग कन्वर्सेशन करता हूँ तो मेरा मकसद ये होता है कि मैं ये पता लगाऊँ कि पर्सन क्वालिफाई करता है या नहीं। ये मेरा मकसद होता है। शुरुआती दिनों में जब मैं सब गलत कर रहा था तो मेरा ऑब्जेक्टिव होता था कि मैं कैसे भी किसी भी तरीके से उस पर्सन को प्रेजेंटेशन के लिए ले आऊँ, चाहे रो कर, गिड़गिड़ा कर, बैक करके, प्ली करके, किसी भी तरीके से उस पर्सन को साइन अप करूँ। ये मेरा मकसद होता था शुरुआती दिनों में। अब इस तरह के एटीट्यूड से मैंने शुरुआती दिनों में हम लोगों ने बहुत सारे साइन अप भी किए, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा बैक करते हैं, प्ली करते हैं, बहुत सारे प्रॉमिसेस करते हैं, तो आप बहुत से लोगों को साइन अप कर लेते हैं। पर फिर कुछ टाइम के बाद क्या होता है, उसके बाद बहुत मुश्किल होती है। ऐसा बहुत बार हुआ कि हमारा नेटवर्क में बहुत से लोग थे और हम वेकेशन पर गए, वापस आए तो सारा नेटवर्क ख़त्म हो गया, क्योंकि उन्होंने कुछ करने की कोशिश की, हम नहीं थे, उन्हें रिजेक्शन मिला और एक दो रिजेक्शन में ही उन्होंने क्विट कर लिया। और तब हमें रियलाइज़ किया कि ये तरीका सही नहीं है। आप लोगों को बहुत सारा डिटर्मिनेशन चाहिए होता है इस बिज़नेस में आगे बढ़ने के लिए। जब आपके ट्वेंटी डाउनलाइंस होते हैं जिनकी आवाज़ पीएचडी वाली होती है, आप समझ रहे हैं? आपको बहुत ज़्यादा हिम्मत, डिटर्मिनेशन की ज़रूरत होती है उस वक्त। और अगर आपके पास ये चीज़ पहले होती तो आप ऑलरेडी मल्टी मिलियनर होते। तो फैक्ट ये है कि हम ये बिज़नेस स्टार्ट करते हैं। शुरुआती दिनों में हमारे अंदर वह करेज व डिटर्मिनेशन नहीं होता है, इसलिए शुरुआती समय में हमें सेफ़ तरीके से चलना होता है। आपके अपलाइंस ने आपको बताया होगा कि ड्रीम स्टीलर से बात नहीं करना, बताया है ना? अब अगर आप ड्रीम स्टीलर्स को साइन अप कर दोगे तो क्या होगा? बहुत ही पैथेटिक सिचुएशन हो जाएगी। चलिए दोबारा से प्रोस्पेक्टिंग कन्वर्सेशन के बारे में बात करते हैं। आज की डेट में मेरा एक ही मकसद होता है प्रोस्पेक्टिंग कन्वर्सेशन का, कि ये पता लगाना कि सामने वाला सुटेबल है या नहीं। जैसे खालिद के साथ मेरी बात हुई, उसने कहा मैं पार्टी इंजॉय करने जा रहा हूँ। तो मैंने उससे बातों बातों में पूछा कि तुम एडिशनल इनकम वगैरह के बारे में बात कर रहे थे, तो उसने मुझे पहले जो कभी बताया था, तो वह बोला अरे अरे नहीं नहीं भूल जाओ उसको, मैं अपनी पार्टी इंजॉय करने जा रहा हूँ। तो मैंने कहा okay go enjoy your party. फिर फ़ोन रख दिया और अगले पर्सन की तरफ। शुरुआती दिनों में मेरे लिए बहुत मुश्किल थी क्योंकि मेरे पास 20 लोगों की लिस्ट थी और अगर मुझे उन 20 लोगों में से क्वालिफाई करना था कुछ को, तो कितने बचते जो क्वालिफाई करते? कोई भी नहीं। तो अगर आप अपनी डर की मेंटेलिटी से ये काम करते हो अपने 20 या 50 लोगों की नेम लिस्ट के साथ, तब ये तरीका काम नहीं आता है। अब कल आपको बताया गया कि कैसे अपनी नेम लिस्ट को बढ़ाना है। प्रोस्पेक्ट बेसिकली हमारे बिजनेस के बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं जो कि हमें काफ़ी मात्रा में चाहिए होते हैं। अब इस प्लेनेट पर तो बहुत सारे लोग हैं, क्या आपने कभी रियलाइज़ किया है? अगर नहीं तो अपने आसपास देखिए ज़रा, आपके आसपास जो भी दिख रहे हैं वे लोग ही तो हैं, और वे सब लोग आकर आपके दरवाजे पर नहीं खड़े हो जाएंगे। आपको बाहर जाना होगा और उनसे बात करनी होगी। अब आप जाकर बात करते हैं और आपकी कन्वर्सेशन का मकसद सिर्फ आपको पता है, तो पूरी कन्वर्सेशन का कंट्रोल किसके हाथ में होना चाहिए? आपके ना। और कन्वर्सेशन का कंट्रोल अपने हाथ में रखने के लिए बेस्ट तरीका होता है क्वेश्चंस पूछना। अब जब हमारा प्रोस्पेक्टिंग कन्वर्सेशन डोमिनेट करती है स्टेटमेंट के साथ, तो आपके प्रोस्पेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं और वह डिसाइड करते हैं कन्वर्सेशन की डायरेक्शन को, और वह एग्जैक्टली वह डायरेक्शन नहीं होती जो आप चाहते हैं।
अब हमारा ये आइडिया नहीं होता कि किसी से बात करें, शब्दों को मैनिपुलेट करें और किसी भी तरह साइन अप करें। ऐसा आइडिया नहीं होता है। आइडिया सिर्फ यही होता है कि वह प्रोस्पेक्ट क्वालिफाई है या नहीं, बस यही फाइंड आउट करना है। और उसका केवल एक ही तरीका है, क्वेश्चंस पूछना।